हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनील। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस पार्ट में प्रिंटर क्या है या प्रिंटर के कितने प्रकार होते हैं, क्या होते हैं, उसको सभी को देखेंगे। तो प्रिंटर एक ऑनलाइन आउटपुट डिवाइस है और जो आउटपुट डिवाइस है, जो कंप्यूटर से प्राप्त जानकारी को कागज़ पर छापता है और कागज़ पर आउटपुट की यह प्रतिलिपि हार्ड कॉपी कहलाती है। कंप्यूटर के जानकारी का आउटपुट बहुत ही तेज़ी से मिलता है और प्रिंटर इतनी तेज़ी से कार्य नहीं कर पाता, इसलिए यह आवश्यकता महसूस की गई कि जानकारियों को प्रिंटर के प्रिंटर में ही स्टोर किया जा सके। इसलिए प्रिंटर जो है, इसलिए प्रिंटर में भी एक मेमोरी होती है, जहाँ से यह परिणामों को धीरे धीरे प्रिंट करता है। प्रिंटर एक ऐसा आउटपुट डिवाइस है है ना, जो सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में परिवर्तित करता है। एक्सक्यूज़ मी चलिए तो शुरू करते हैं टाइप्स ऑफ़ कंप्यूटर। ये हमारा इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसमें प्रिंटिंग विधि जो है, प्रिंटिंग मेथड, प्रिंटिंग में प्रिंट करने की विधि बहुत महत्वपूर्ण का कारक है। और प्रिंटिंग विधि दो प्रकार की जो इम्पैक्ट प्रिंटिंग तथा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटिंग होती है। इम्पैक्ट प्रिंटिंग क्या होता है, इसको देख लेते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटिंग वे प्रिंट वे प्रिंटर होते हैं जो अपना इम्पैक्ट यानी प्रभाव छोड़ते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं इसमें टाइपराइटर प्रिंटिंग की यह विधि टाइपराइटर की विधि के समान और समान होती है, जिसे धातु का एक हैमर या प्रिंट हेड होता है, जो कागज़ व रिबन वन मिनट से टकराता है। इम्पैक्ट प्रिंटर में अक्षर या कैरेक्टर ठोस मुद्रा अक्षरों या डॉट मैट्रिक्स विधि से कागज़ पर उभरते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर की अनेक विधियाँ हैं, जैसे कि dot matrix printer, daisy wheel printer, line printer, chain printer और ड्रम प्रिंटर। तो चलिए देखते हैं एक एक को हम लोग पूरा डिफाइन करते हैं। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स वो प्रिंटर होते हैं आ, मतलब होते हैं जो यह प्रिंटिंग करते समय बहुत शोर करते हैं। इस प्रिंटर के जो प्रिंट हेड जो है अनेक पिनों का एक मैट्रिक्स होता है और प्रत्येक पिन के रिबन और कागज़ पर स्पर्श से एक डॉट छपता है। अनेक डॉट मिलकर एक कैरेक्टर बनते हैं और जो है प्रिंट हेड में सेवन, नाइन, फोर्टीन, एटीन या ट्वेंटी फोर पिनों का ऊर्ध्वाधर समूह होता है। एक बार में एक कॉलम की पिनें प्रिंट हेड से बाहर निकलकर डॉट्स छापती है, जिससे एक कैरेक्टर अनेक चरणों स्टेप्स में बनता है और लाइन की दिशा में प्रिंट हेड आगे बढ़ता जाता है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की प्रिंटिंग गति 30 से 600 कैरेक्टर प्रति सेकेंड होती है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में पूर्व निर्मित मुद्रा अक्षर नहीं होते हैं, इसलिए ये विभिन्न आकार, प्रकार और भाषा के कैरेक्टर, ग्राफिक्स आदि छाप सकता है। यह प्रिंट हेड की मदद से कैरेक्टर बनाते हैं जो कि कोड जीरो और वन के रूप में मेमोरी से प्राप्त करते हैं। प्रिंट हेड में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट मौजूद रहता है जो कैरेक्टर को रिकॉर्ड करता है। इस प्रिंटर की प्रिंट क्वालिटी अच्छी नहीं होती मानी जाती है। अब देखते हैं दूसरा डेली जो है, ये सब चीज़ क्या है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत है ना। डेली व्हील प्रिंटर या ठोस मुद्रा अक्षर सॉलिड सॉलिड फ्रंट फॉन्ट है, सॉलिड फॉन्ट वाला इम्पैक्ट प्रिंटर है। इसका नाम डेजी व्हील इसलिए दिया गया क्योंकि इस इसके जो प्रिंट हेड की आकृति एक पुष्प यानी फूल गुलबहार से मिलती है, तो इसे अंग्रेजी में डे क्या बोलते हैं, डेजी ही बोलते हैं। तो डेजी व्हील जो प्रिंटर है धीमी गति का प्रिंटर है, इसके लिए इसके आउटपुट की क्षमता उच्च होती है, सॉरी आउटपुट की स्पष्टता उच्च होती है, इसलिए इसका उपयोग पत्र, लेटर आदि छापने में होता है और यह लेटर क्वालिटी प्रिंटर कहलाता है। इसके प्रिंट हेड में चक्र या व्हील होता है जिसकी जो है जिसकी प्रत्येक तान स्पोक स्पोक में कैरेक्टर का ठोस फॉन्ट जो है फॉन्ट होता है वो और उभरा रहता है। वह व्हील जो कागज़ होता है, कागज़ की क्षैतिज दिशा में गति करता है और छपने योग्य कैरेक्टर का स्पोक व्हील के घूमने से प्रिंट पोजीशन पर आता है। एक छोटा हैमर स्पोक जो है इस प्रकार चित्र में देखिए, रिबन और कागज़ पर टकराता है जिससे अक्षर कागज़ पर छप जाता है। इस प्रकार के प्रिंटर अब बहुत कम उपयोग में हैं, बंद ही हो गया मान के चलिए। नेक्स्ट है लाइन प्रिंटर। तो लाइन प्रिंटर यह भी एक इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आता है और बड़े अक्षरों के लिए उच्च गति यानी हाई स्पीड प्रिंटरों की आवश्यकता होती है। उच्च गति के प्रिंटर एक बार में एक कैरेक्टर छापने के बजाय एक लाइन पृष्ठ को एक बार में छाप छाप सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइन प्रिंटर देख लीजिए। इसकी जो छापने की गति होती है 300 से 3000 लाइन प्रति मिनट, एक मिनट में 3000 तक ये छाप सकता है। और जो होती है ये प्रिंटर मिनी व मैन फ्रेम कंप्यूटर में बड़े कार्यों हेतु प्रयोग किए जाते हैं। लाइन प्रिंटर तीन प्रकार के होते हैं। ड्रम प्रिंटर, अब ये एक क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हो सकता है क्योंकि आपका लाइन प्रिंटर में कौन कौन से प्रिंटर आते हैं करके, तो ड्रम प्रिंटर, चैन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर ये आते हैं। तो अब ड्रम प्रिंटर को देखते हैं। ड्रम प्रिंटर क्या है? चलिए, ड्रम प्रिंटर में तेज घूमने वाला ड्रम होता है जिसकी जो है सतह पर अक्षर कैरेक्टर उभरे रहते हैं। एक बैंड पर सभी अक्षरों का एक समूह होता है। ऐसे अनेक बैंड संपूर्ण ड्रम पर होते हैं जिससे कागज पर लाइन की प्रत्येक स्थिति में कैरेक्टर छापे जा सकते हैं। ड्रम तेजी से घूमता है और एक घूर्णन रोटेशन में एक लाइन छापता है। चलिए, एक तेज गति का हैमर प्रत्येक बैंड के उचित कैरेक्टर पर कागज के विरुद्ध टकराता है और एक घूर्णन पूरा होने पर एक लाइन छप जाता है। थोड़ा आवाज़ में थोड़ा वो हो रहा हूँ उसके लिए सॉरी, क्योंकि मैं चलते चलते इस वीडियो को बना रहा हूँ। यह है इसका हैमर की तरह और इसमें लाइन में छपा हुआ होता है ना कैरेक्टर्स।
नेक्स्ट देखते हैं चैन प्रिंटर। चैन प्रिंटर तो ये दूसरा है किसके प्रकार, लाइन प्रिंटर के दूसरा प्रकार है। इस प्रिंटर में तेज घूमने वाला एक चैन होती है जिसे प्रिंट चैन कहते हैं। चैन में कैरेक्टर छपे होते हैं। प्रत्येक कड़ी में एक कैरेक्टर का फॉन्ट होता है। प्रत्येक प्रिंट पोजीशन पर हैमर लगे होते हैं, जिससे हैमर कागज़ पर टकराकर एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है। तो ये है उसका चित्र, देख लीजिए किस प्रकार से है। चैन इस प्रकार से चैन बना हुआ है, दोनों साइड व्हील लगा हुआ है। नेक्स्ट है बैंड प्रिंटर। बैंड जो बैंड बजाते हैं, यह प्रिंटर चेन प्रिंटर की जो के समान कार्य करता है और इसमें चैन के स्थान पर स्टील का एक प्रिंट बैंड होता है। इस प्रिंटर में भी हैमर एक बार में एक लाइन प्रिंट करता है। तो इसमें भी ये देखिए चैन ही है, इसमें भी एक साथ में एक लाइन को छाप देता है। हाँ, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, अब देख लिए इम्पैक्ट प्रिंटर इतने सारे हैं। तो जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था कौन सा, लाइन प्रिंटर था। लाइन प्रिंटर के अंतर्गत तीन इम्पोर्टेंट कौन कौन से थे देख लीजिएगा। चलिए नॉन इम्पैक्ट को स्टार्ट करते हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में प्रिंट हेड या कागज़ के मध्य संपर्क नहीं होता है। इसमें लेजर प्रिंटिंग द्वारा तकनीक सॉरी तकनीक दी जाती है, इसलिए इसकी क्वालिटी जो है क्वालिटी हाई होती है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की अनेक विधियां हैं, जैसे कि लेज़र प्रिंटर, इसी में बहुत सारे पार्ट हैं इसके। Photo printer, inkjet printer, portable printer, multi functional printer and thermal printer. तो इसमें थर्मल प्रिंटर को बहुत पूछा जाता है, इंकजेट को भी पूछते हैं, लेज़र को भी पूछते हैं। तो ये तीनों इम्पोर्टेंट है, laser, inkjet and thermal printer. तो लेज़र प्रिंटर से स्टार्ट करते हैं। क्या है ये laser printer? Non impact page printer है। लेज़र प्रिंटर का प्रयोग कंप्यूटर सिस्टम में 1970 के दशक में सॉरी दशक से हो रहा है। पहले ये मेन फ्रेम कंप्यूटर में प्रयोग किए जाते थे। 1980 के दशक में लेज़र प्रिंटर का मूल्य लगभग तीन हज़ार डॉलर था। ये प्रिंटर आजकल अधिक लोकप्रिय है और लोग क्योंकि ये अपेक्षाकृत अधिक तेज और उच्च क्वालिटी में टेक्स्ट और ग्राफिक छापने में जो है क्या होता है, सक्षम है। अधिकांश लेजर प्रिंटर यानी लेजर प्रिंटर में एक अतिरिक्त माइक्रो प्रोसेसर हर रैम व रोम का उपयोग किया जाता है। यह प्रिंटर भी डॉट्स के द्वारा ही कागज़ पर प्रिंट करता है, परंतु ये डॉट्स जो है बहुत ही छोटे व पास पास होते हैं, होने के कारण बहुत ही स्पष्ट प्रिंट होते हैं। इस प्रिंटर के कार्टे कार्ट्रेज का जो है प्रयोग किया जाता है और जिसके अंदर सूखी स्याही यानी इंक पाउडर को भर दिया जाता है और लेजर प्रिंटर के कार्य करने की विधि मूल रूप से फोटोकॉपी मशीन की तरह होती है, लेकिन फोटोकॉपी मशीन में तेज रोशनी का प्रयोग किया जाता है और लेजर प्रिंटर और 300 से लेकर 600 डीपीआई यानी डॉट पर इंच, इसको पूछते हैं डॉट पर इंच क्या है और ये किसमें उपयोग होता है करके, है ना, तो तक या उससे भी अधिक रिजोल्यूशन की छपाई करता है। रंगीन लेजर प्रिंटर उच्च क्वालिटी का रंगीन आउटपुट देता है। इससे विशेष टोनर होता है और जिससे विभिन्न रंगों का कण उपलब्ध रहते हैं। यह प्रिंटर बहुत महंगे होते हैं क्योंकि इसके छापने की गति उच्च होती है। देखिए ये प्रिंटर को, तथा यह प्लास्टिक की जो है सीट पर, अन्य सीट पर आउटपुट को प्रिंट कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं लेजर प्रिंटर। अभी सभी अच्छे अच्छे आएंगे। लेजर प्रिंटर क्या है? ये उच्च रेजोल्यूशन, उच्च प्रिंट गति और बड़ी मात्रा में छपाई के लिए उपयुक्त है और कम कीमत प्रति पृष्ठ छपाई होती है इसमें। लेजर प्रिंटर आप लोग देखे ही होंगे, सभी उपयोग करते हैं आजकल लगभग। लेजर प्रिंटर की कमियां: इंकजेट प्रिंटर से अधिक महंगा है, टोनर तथा ड्रम का जो है बदलना महंगा पड़ता है और इंकजेट प्रिंटर से बड़ा तथा भारी होता है। थर्मल ट्रांसफ़र प्रिंटर, तो यह एक ऐसी तकनीक है जिसमें कागज़ पर वैक्स, वैक्स मतलब मोम शायद है ना, आधारित रिबन से अक्षर प्रिंट किए जा सकते हैं और इस प्रिंटर के द्वारा किया गया प्रिंट ज़्यादा जो है समय के लिए स्थित नहीं रहता, अर्थात कुछ समय बाद प्रिंट किया जा, किया गया मैटर पेपर से मिट जो है जाता है। और सामान्यतः इस प्रिंटर का प्रयोग एटीएम मशीन में किया जाता है, बैंकों में भी किया जाता है। फोटो प्रिंटर फ़ोटो प्रिंटर एक रंगीन प्रिंटर होता है, सस्ता होता है बाकी दूसरे मशीनों से, लेजर प्रिंटर से सस्ता होता है, छोटा होता है इसलिए। और फ़ोटो लैब की क्वालिटी फ़ोटो पेपर पर छापते हैं। इसका इस्तेमाल डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग के लिए किया जा सकता है और इस इन प्रिंटरों के पास काफ़ी बड़ी संख्या में नोज़ल होते हैं, जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इमेज के लिए बहुत अच्छे स्याही के बूंद छापता है। कुछ फ़ोटो प्रिंटर में मीडिया कार्ड रीडर भी होते हैं, जो फोर इंटू सिक्स फ़ोटो को सीधे डिजिटल कैमरे के मीडिया कार्ड से बिना किसी कंप्यूटर के प्रिंट कर सकता है और ज़्यादातर इंकजेट प्रिंटर और उच्च क्षमता वाले लेज़र प्रिंटर उच्च क्वालिटी की जो है तस्वीर प्रिंट करने में सक्षम होते हैं। कभी कभी इन प्रिंटरों को फ़ोटो प्रिंटर के रूप में बाज़ार में लाया जाता है और बड़ी संख्या में नोज़ल तथा बहुत अच्छे बूंदों को सॉरी के अतिरिक्त इन प्रिंटरों में अतिरिक्त फ़ोटो स्थान हल्का और मैजेंटा तथा हल्का काला रंगों में रंगीन कर्टेज होता है। कर्टेज कह रहे हो वो मतलब स्याही रख, को रखने का है है ना? आ, ये अतिरिक्त रंगीन कार्टेज को सहायता से अधिक रोचक तथा वास्तविक दिखाने सॉरी दिखने जैसे जैसा फ़ोटो छापते हैं और इसका परिणाम साधारण इंक जेट तथा लेजर प्रिंटर से बेहतर होता है। इंक जेट प्रिंटर इम्पोर्टेंट। यह नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है और जिससे एक नोज़ल से कागज़ पर स्याही की बूंदों की बौछार करके कैरेक्टर व ग्राफिक्स प्रिंट किए जाते हैं। इस प्रिंटर का आउटपुट बहुत स्पष्ट होता है क्योंकि इसमें अक्षर का निर्माण जो है डॉट्स के से मिलाकर होता है। रंगीन इंकजेट प्रिंटर में स्याही के चार नोजल होते हैं, नी, नीलम, लाल या नीला हो गए, नीला, लाल, पीला, काला, इसलिए इसको सी एम वाई के प्रिंटर भी कहा जाता है। तथा ये चारों रंग मिलकर किसी भी रंग को उत्पन्न कर सकते हैं, इसलिए इसका यूज़ सभी कंप्यूटर के रंगीन प्रिंटर में किया जाता है। इस प्रिंटर के मुख्य समस्या है कि इस, इसके जो प्रिंट हेड में इंक क्लॉ क्लॉगिंग हो जाती है और इस, यदि इसे कुछ समय तक प्रिंटिंग ना किए, ना की जाए तो इसके नोज़ल के जो मुहाने पर स्याही जम जाती है, जिससे इसके छिद्र बंद हो जाते हैं और इस समस्या को इंक क्लोनी सॉरी, क्लोगिंग कहा जाता है। आजकल इस समस्या को हल करने के लिए जो है, इसके अलावा इस प्रिंटिंग, प्रिंटर की प्रिंटिंग पर यदि नमी आ जाए तो इंक फैल जाती है। इसकी प्रिंटिंग क्वालिटी प्रायः 300 से 300 डॉट पर इंच होती है। पोर्टेबल प्रिंटर पोर्टेबल प्रिंटर छोटी छोटे कम वजन वाले इंकजेट तथा थर्मल प्रिंटर होते हैं जो लैपटॉप कंप्यूटर द्वारा यात्रा के दौरान प्रिंट करने के लिए निकालने की अनुमति देते हैं। यह ढोने में आसान और इस्तेमाल करने में सहज होते हैं, मगर कॉम्पैक्ट डिज़ाइन की वजह से सामान्य इंकजेट प्रिंटर, प्रिंटरों के मुकाबले महंगे होते हैं। इसकी जो प्रिंटिंग की गति जो है, गति भी सामान्य प्रिंटर से कम होती है और कुछ प्रिंटर डिजिटल कैमरे से तत्काल फ़ोटो निकालने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए इन्हें पोर्टेबल फ़ोटो प्रिंटर कहा जाता है। इतना छोटा है। Multi functional all in one printer, तो ये प्रिंटर है ज़बरदस्त। ऐसा प्रिंटर जिसके द्वारा हम किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हैं, उसे प्रिंट कर सकते हैं तथा प्रिंट करने के बाद फैक्स भी कर सकते हैं, उसे मल्टी फंक्शनल प्रिंटर कहा जाता है। मल्टी फंक्शनल जो ऑल इन वन प्रिंटर को ही मल्टी फंक्शनल डिवाइस भी कहा जाता है। यह एक ऐसी मशीन है जिसके द्वारा कई मशीनों के कार्य जैसे प्रिंटर, स्कैनर, कॉपियर्स तथा फैक्स किए जा सकते हैं और मल्टीफंक्शनल प्रिंटर घरेलू कार्यालयों, होम ऑफिस में बहुत लोकप्रिय होता है। इसमें इंकजेट या लेज़र प्रिंट विधि का प्रयोग हो, हो सकता है। इस मल्टीफंक्शनल प्रिंटर में मीडिया कार्ड रीडर का प्रयोग होता है, जो डिजिटल कैमरा से कंप्यूटर के प्रयोग के बगैर सीधे सीधे इमेज छापता है, साफ छाप सकता है। ये है आपका ये प्रिंटर। चलिए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। जय हिंद, जय भारत, और सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा लाइक बटन पर क्लिक करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।